Hello students, today we are discussing the new method is unitary method in ratio and proportion. Ratio and proportion में आज हम न्यू मेथड डिस्कस करने वाले हैं, यूनिटरी मेथड, ठीक है, RATIO AND PROPORTION में। जबकि RATIO AND PROPORTION में हम रेशियो के बारे में डिस्कस कर चुके हैं, उनसे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इसके अलावा हम यहाँ पर RATIO AND PROPORTION में प्रोपोर्शन जो हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, ठीक है, प्रोपोर्शन में हम वैल्यूज़ को या कोई भी नंबर्स हैं टू पार्ट्स में, या हमें रेशियो गिवन है किसी भी पार्ट का और उस रेशियो में डिवाइड करना है होल नंबर को या टोटल वैल्यूज़ को, तो हम किस टाइप से करते हैं वो प्रोपोर्शन में हमने देखा। क्लियर। अब आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं यूनिटरी मेथड को। तो यूनिटरी मेथड क्या होता है, यूनिटरी मेथड को हम किस टाइप से यूज़ करेंगे, जो कि आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। मान लेते हैं कोई भी आप पेन्स ले लीजिए, ये पेन्स है मेरे पास, इन पेन ऐसे मैंने यहाँ पर, अभी तो मेरे पास सिंगल पेन है, बट मैंने फाइव पेन्स बोर्ड किए, मतलब खरीदे शॉप से, ठीक है। अब फाइव पेन्स का चार्ज मान लेते हैं थर्टी रुपीज़ आया, ठीक है। अभी तो मैंने फाइव पेन्स खरीदे, कितने पेन खरीदे, फाइव पेन्स, कितने रुपए में, थर्टी रुपीज़ में। कितने रुपए में खरीदे, थर्टी रुपीज़ में। अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ कि एक पेन, ओनली वन पेन कितने रुपीस का होगा, तो आप क्या कर दोगे, वन पेन के लिए फाइव का डिवाइड कर दोगे थर्टी में, क्योंकि फाइव पेन का था ये प्राइस, तो कितना आ गया, सिक्स रुपीज। तो वन पेन सिक्स रुपीज का आ गया। बट मेरा क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि फोर पेन कितने के होंगे, अगर फाइव पेन थर्टी रुपीज के हैं तो फोर पेन कितने के होंगे, ठीक है। तो हमने पहले सिंगल पेन का वैल्यू निकाला, अब सिंगल पेन का वैल्यू निकाल गया, अब फोर पेन्स का आप इजीली निकाल सकते हो। फोर पेन्स का कितना होगा, six multiply four, twenty four rupees. इसे ही हम क्या कहेंगे, जो हमने मेथड यूज किया है ना, इसे यूनिटरी मेथड बोला जाता है। मतलब आपको यहाँ पर फाइव पेन्स का वैल्यू थर्टी रुपीज गिवन था, ठीक है। फिर हमने वन पेन का, सिंगल पेन का निकाला, क्यों, क्योंकि हमें फोर पेन का निकालना था। अगर हम वन पेन का निकाल सकते हैं तो वन पेन का निकालने के बाद उस वन पेन के वैल्यू को हम फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फाइव फोर पेन्स का वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा, जो कि हमें ट्वेंटी फोर फाइंड आउट हुआ है। और जो मेथड स्टेप्स हमने यूज किए हैं इन्हीं को ही हम क्या कहते हैं, यूनिटरी मेथड। क्लियर। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल और भी हैं, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ लुक एट दिस प्रॉब्लम। इस प्रॉब्लम को हम देखते हैं क्या है problem. If the cost of three pens is twelve, three pens का कितने रुपीज हैं, ट्वेल्व रुपीज कॉस्ट है। कितने रुपीज कॉस्ट है, twelve rupees. What will be the cost of eight pen.
तो एट पेन का कॉस्ट क्या होगा ये आपको बताना है। एट पेन का कॉस्ट कैसे बताओगे आप? अगर हमारे पास थ्री पेन का कॉस्ट गिवन है तो क्या हम सिंगल पेन वन पेन का कॉस्ट फाइंड आउट कर सकते हैं? सो वन पेन का कॉस्ट कितना होगा? फोर रुपीज। वन पेन का कॉस्ट क्या होगा? फोर रुपीज। तो आप बताइए कि एट पेन का कॉस्ट क्या होगा? एट पेन का क्या करेंगे? एट से मल्टीप्लाई कर देंगे वन पेन कॉस्ट को, तो कितना आ चुका है? Four multiply eight, thirty two rupees. तो क्या हमारे पास थर्टी टू रुपीज आ चुका है? कितने पेन्स का कॉस्ट आ चुका है ये? एट पेन्स का। आपको क्वेश्चन में गिवन था ओनली कि थ्री पेन का कॉस्ट अगर ट्वेल्व रुपीज है तो एट पेन का कॉस्ट क्या होगा ये आपको बताना था। हमने सिंगल पेन का कॉस्ट फाइंड आउट किया जो कि हमें फोर रुपीज फाइंड आउट हुआ। अब सिंगल पेन का प्राइस अगर फोर रुपीज फाइंड आउट हुआ है तो एट पेन्स का कितना होगा? सिंगल पेन के प्राइस को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें इजीली फाइंड आउट हो जाएगा थर्टी टू रुपीज। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है कुछ, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। The cost of three pen is twelve rupees. Three pen का कॉस्ट ट्वेल्व रुपीज है गिवन है क्वेश्चन में। आगे so we know that the cost of one pen will be lesser than twelve rupees. मतलब वन पेन का कॉस्ट क्या होगा? लेसर फाइंड आउट होगा किससे? ट्वेल्व रुपीज से, क्योंकि ये थ्री पेन का कॉस्ट है ना कि वन पेन का। अब वो कितना लेस फाइंड आउट होगा ये हम यहाँ पर पता कर लेते हैं। तो आपको नजर आ रहा होगा we can find the cost of one pen by dividing twelve by three. तो हमें अगर वन पेन का कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट करना है तो हम क्या करेंगे, ट्वेल्व जो थ्री पेन का कॉस्ट प्राइस था उसमें थ्री का डिवाइड कर देंगे तो हमें क्या वन पेन का कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट हो जाएगा। यहां तक clear. Then after the cost of one pen is twelve by three is equal to four rupees, जो कि हमने यहाँ पर फाइंड आउट किया था। थ्री पेन का कॉस्ट प्राइस हमने फोर रुपीज ही फाइंड आउट किया है। कैसे? कि ट्वेल्व में थ्री का डिवाइड कर दिया, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है तो फोर आंसर, फोर वन पेन का क्या होगा? कॉस्ट प्राइस होगा। थ्री पेन का ट्वेल्व था तो हमने वन पेन का four rupees cost price find out कर लिया है। अब आगे देखिए, if we have to find the cost of eight pens, अगर हमें फाइंड आउट करना है कॉस्ट किसका, एट पेन का, so we can we know that it will be the more than the cost of one pen. इसका मीनिंग क्या है कि अगर वन पेन का फोर रुपीज है तो एट पेन का more than four rupees find out होगा, ये ऑब्वियसली बात है। अगर थ्री पेन का ट्वेल्व रुपीज था तो वन पेन का लेस फाइंड आउट होगा ट्वेल्व से, तो फोर रुपीज आया, ठीक है। पर अब हमें वन पेन का फोर रुपीज गिवन है तो एट पेन का ग्रेटर फाइंड आउट होगा वैल्यू फोर से, तो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। So we multiply four by eight, तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, एट से फोर को, we get thirty two rupees.
हम कितना फाइंड आउट करेंगे? 32 rupees 4 multiply 8, so that the cost of 8 pens is 32 rupees. तो आपको मैंने यही डिस्कस किया था फर्स्ट में आती, जो कि यहाँ थ्योरी में लिखा हुआ है कि if 3 pen cost price is 12 rupees then 1 pen cost price is three, twelve by three is 4 rupees. So 8 pen का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो हम 1 को 8 से मल्टीप्लाई कर देंगे। हमने डिवाइड क्यों किया, क्योंकि वहां पर 3 पेन का 12 रुपीज था, तो 1 पेन का क्या होगा, लेस फाइंड आउट होगा, और लेस कब होगा, जब डिवाइड करेंगे, इसलिए डिवाइड किया। और मल्टीप्लाई क्यों किया, अगर हमें 1 पेन का 4 रुपीज फाइंड आउट है, हमने फाइंड कर लिया है, तो हम क्या करेंगे, हमें ग्रेटर वैल्यू फाइंड आउट करना होगा उससे। 8 पेन का तो ग्रेटर वैल्यू फाइंड आउट होगा, तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तभी होगा, तो 8 से मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर। सो अगर 3 पेन का कॉस्ट प्राइस 12 रुपीज था तो 8 पेन का कितना फाइंड आउट होगा, 32 रुपीज। यही क्या होगा, आंसर होगा। इसे अपन क्या कहते हैं, यूनिटरी मेथड। अब इसमें कुछ स्टेप्स हमने फॉलो किए, कुछ स्टेप्स हमने फॉलो किए हैं, उन स्टेप्स को बताते हैं, डिस्कस करते हैं। In this process, in the process of our calculation we found out of value of the units. In this case cost of 1 pen. तो हमने यूनिट 1 यूनिट के लिए वैल्यू फाइंड आउट किया, कॉस्ट ऑफ 1 पेन का हमने वैल्यू फाइंड आउट किया है। Clear. So this method, so this method of the solving is called unitary method. तो इस मेथड को इसलिए क्या कहा जाता है, यूनिटरी मेथड। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने 1 पेन का कॉस्ट प्राइस भी तो फाइंड आउट किया है, 3 पेन से 1 पेन पे आए, 3 पेन से 1 पेन पे आए और 1 पेन से 8 पेन्स पर गए, मतलब 1 पेन पे गए, यूनिटरी मेथड। क्लियर। तो इसलिए हमने इसको क्या बोला है, यूनिटरी, यूनिटरी मेथड बोला है। क्लियर। नेक्स्ट, अब कुछ स्टेप्स हैं यूनिटरी मेथड का जो हमें फॉलो करना होता है। वैसे आप सभी को पता चल ही चुका होगा, हम ऑलरेडी एक एग्जांपल डिस्कस कर चुके हैं, बट अब इसकी कुछ स्टेप्स हैं वो भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, first step, identify the cost, identify the facts given. सबसे पहले हम आइडेंटिफाई करेंगे जो फैक्ट्स हमें गिवन है क्वेश्चन में, जो भी फैक्ट्स हमें गिवन है। जैसे कि अभी लास्ट क्वेश्चन में हमें गिवन था कि 3 पेन्स का कॉस्ट प्राइस कितना था, 12 रुपीज। तो हम आइडेंटिफाई करेंगे सबसे पहले जो फैक्ट्स हमें गिवन है। Then after identify what is to be found out. इसके बाद हम पता लगाएंगे कि हमें फाइंड आउट क्या करना है। सबसे पहले तो जो गिवन है उसको देखेंगे, नोट कर लेंगे। फिर हमें क्या फाइंड आउट करना है वो हम आइडेंटिफाई करेंगे। थर्ड स्टेप में क्या होगा, find the value of unit by dividing.
Then after third step में हम क्या करेंगे, यूनिट का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, यूनिट का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, यूनिट वैल्यू फाइंड आउट करेंगे कब, डिवाइड करके, क्लियर, डिवाइड करके। देन वैल्यू ऑफ वन, तो सिंगल का वैल्यू ऑफ वन का वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए given value divide by number of articles, जो वैल्यू हमें गिवन है उसमें डिवाइड कर देंगे क्या, नंबर ऑफ आर्टिकल्स का। सो वैल्यू ऑफ वन क्या होगा, given value upon number of articles. आगे multiply this result with the required units, फिर जितने यूनिट्स का हमें रिक्वायरमेंट है उतने यूनिट्स से हम जो यूनिट वैल्यू फाइंड आउट हुआ है उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। वैल्यू में वैल्यू ऑफ मैनी, तो वैल्यू क्या होंगे, value of one multiply required number of units. Single one का, जैसे कि हमने वन पेन का फाइंड आउट कर लिया था, फिर एट पेन का रिक्वायरमेंट था तो वन पेन को हमने एट पेन से मल्टीप्लाई कर दिया था, एट पेन के वैल्यू से वन पेन के वैल्यू को हमने एट से मल्टीप्लाई कर दिया था, तब हमें क्या फाइंड आउट हो गया था, एट पेन का कॉस्ट प्राइस फाइंड आउट हो गया था। तो हमारे पास फोर स्टेप्स होते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या होता है, आइडेंटिफाई द फैक्ट्स गिवन, जो फैक्ट्स हमें गिवन है उनको आइडेंटिफाई करेंगे। सेकंड, हम आइडेंटिफाई करेंगे हमें क्या फाइंड आउट करना है, ओके, हम आइडेंटिफाई करेंगे हमें क्या फाइंड आउट करना है। थर्ड क्या है, फाइंड द वैल्यू, फिर हम यूनिट वैल्यू फाइंड आउट करेंगे क्या, डिवाइड करके, यूनिट वैल्यू फाइंड आउट करेंगे किसका, डिवाइड करके। और वन वैल्यू कैसे फाइंड आउट करेंगे, गिवन वैल्यू में क्या करेंगे, नंबर ऑफ आर्टिकल्स का डिवाइड कर देंगे, जो गिवन वैल्यू है उसमें नंबर ऑफ आर्टिकल्स का डिवाइड कर देंगे। आगे आपसे बोला गया है फिर फोर्थ में, अब जिस वैल्यू का हमें रिक्वायरमेंट है, जो हमें फाइंड आउट करना है, रिजल्ट प्रूव करना है जिसका भी, जैसे कि एट पेन का करना था तो हम उस यूनिट वैल्यू को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वो ही लिखा हुआ है value of many, value of one multiply required number of units. यही क्या होते हैं, फोर स्टेप्स होते हैं यूनिटरी मेथड के। क्लियर? आगे चलो, अब इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the cost of six chocolate is 210 rupees, अगर सिक्स चॉकलेट का सॉल्यूशन, देखिए सिक्स चॉकलेट्स का कॉस्ट कितना है, 210 रुपीज। सिक्स चॉकलेट का कॉस्ट प्राइस कितना है, 210 रुपीज, ये हमें गिवन है। किसका वैल्यू फाइंड आउट करना है, ये तो हमें क्या है गिवन, फर्स्ट स्टेप के अकॉर्डिंग आइडेंटिफाई कर लिया। सेकंड स्टेप में हम आइडेंटिफाई करते हैं क्या हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है, क्या फाइंड आउट करना है, फोर चॉकलेट्स का वैल्यू क्या होगा, ठीक है, ये हमें आइडेंटिफाई करना है। क्लियर। अब इसका वैल्यू हमें आइडेंटिफाई करना है, इसका वैल्यू हमें गिवन है। अब यूनिटरी मेथड यूज करेंगे। अगर सिक्स चॉकलेट्स का वैल्यू 210 रुपीज है तो वन चॉकलेट का वैल्यू क्या होगा, क्या प्राइस होगा वन चॉकलेट का। अब if six chocolate value is 210 rupees, so one chocolate value is कितना होगा, सिक्स का हम डिवाइड कर देंगे टोटल वैल्यू में। क्लियर। जैसे 210 में सिक्स का डिवाइड करेंगे कितने टाइम, कितना टाइम जाएगा, थ्री से 70 टाइम, थ्री से two time, 35 time. So one chocolate का कॉस्ट प्राइस कितना आ चुका है, 35 रुपीज। ओके, सिक्स से डायरेक्ट भी कर सकते थे, सिक्स थ्री जा कितना होगा 18, रिमेनिंग थ्री, 35 टाइम्स 35 रुपीज। If one chocolate का कॉस्ट प्राइस आपके पास आ चुका है 35 रुपीज, तो आप क्या फोर चॉकलेट का कॉस्ट प्राइस पता कर सकते हो। सो फोर स्टेप क्या बोलता है कि यूनिट वैल्यू को हम मल्टीप्लाई कर देंगे रिक्वायर्ड वैल्यू से। सो रिक्वायर्ड वैल्यू फोर चॉकलेट्स का है, वन चॉकलेट का वैल्यू हमें पता है, तो हम क्या कर देंगे one multiply four chocolate is equal to कितना होगा 35 मल्टीप्लाई फोर। क्लियर। 35 को फोर से मल्टीप्लाई कर दो, कितना होगा 140। अगर नहीं आता है तो हम वन बाई वन कर देंगे। देखो फोर फाइव जा ट्वेंटी टू, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व एंड टू फोर्टी, वन फोर्टी रुपीज। तो आपके पास यहाँ पर फोर चॉकलेट्स का प्राइस आ चुका है वन फोर्टी रुपीज़। तो इसका वैल्यू क्या होगा, फोर चॉकलेट का आंसर क्या होगा, फोर चॉकलेट्स का कितने रुपीज़ होंगे, वन फोर्टी रुपीज़। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a bus travels 240 kilometre in 6 hour, how many, how long will it take to travel 360 kilometre. अगर 6 किलोमीटर में कितना 240 किलोमीटर चलता है, कितने 6 किलोमीटर में 6 आवर में। देखिए हमें क्या गिवन है, इफ 240 किलोमीटर कितने आवर में ट्रेवल करता है, 6 आवर में, ये तो हमें क्या है गिवन।
तो प्रूव क्या करना है हमें कि 360 किलोमीटर को ट्रेवल कितने में कितना हार्ड टाइम यूज लेगा करेगा, ठीक है। 360 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा? अगर 240 किलोमीटर ट्रेवल करने में 6 आवर्स लगते हैं तो हमें बताना है कि 360 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितने आवर्स लगेंगे। तो आप बताइए, अगर 240 किलोमीटर ट्रेवल करने में 6 आवर लगते हैं तो 1 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितने आवर्स लगेंगे? 6 बाय 240। क्लियर? बट हमें वैल्यू किसका फाइंड आउट करना है, 360 किलोमीटर को ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा। तो हम क्या कर देंगे, 1 किलोमीटर को मल्टीप्लाई कर देंगे 360 किलोमीटर से, कितना होगा, 6 बाय 240 मल्टीप्लाई 360। क्या ये 360 किलोमीटर आ चुका है? कितना होगा, देखो यहाँ पर कैंसिल कर दो, 1 0 से 1 0, ओके, 6 से 4 टाइम, 4 से 36, 9 टाइम, ओके, सो 9 आवर। कितना टाइम लगेगा हमारे पास यहाँ पर 360 किलोमीटर ट्रेवल करने में, 9 आवर। आप दे सकते हो हमने क्या किया है, अगर 240 किलोमीटर 6 आवर में ट्रेवल करता है तो 360 किलोमीटर कितने आवर में ट्रेवल करेगा, ये आपको पता करना था। तो हमने 240 किलोमीटर अगर 6 आवर में लग, 6 आवर लगते हैं 240 किलोमीटर में, तो 1 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितने आवर लेंगे, 6 बाय 240 आवर। क्लियर? तो 360 ट्रेवल करने में कितना हार लगेगा, तो हम 360 से 1 किलोमीटर को मल्टीप्लाई करेंगे, 360 kilometre is equal to 6 by 240 multiply 360, 1 0 से 1 0, 6 से टू ट्वेंटी फोर, फोर टाइम, 4 से 36, 9 टाइम, ओके, सो 9 हार। तो आपको 360 किलोमीटर ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा, 9 हार लगेंगे। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, Raj earns 1500 in 10 days. Raj कितना अर्न करता है 1500, कितने डेज में, 10 डेज में। तो हमें गिवन क्या है, गिवन है राज अर्न करता है क्या 10 डेज में कितने रुपीस, 10 डेज में कितने रुपीस, 1500 रुपीस। राज अर्न करता है 10 डेज में 1500 रुपीस। तो आप बताइए how much will he earn in 45 days. तो ये 45 डेज में कितना अर्न करेगा, 45 डेज में। आपको प्रूव क्या करना है, 45 डेज में कितना अर्न करेगा ये आपको फाइंड आउट करना है, कितने रुपीस अर्न करेगा। अब हम फाइंड आउट कैसे करेंगे, ये चीज आपको भी अच्छे से पता है। हम यहाँ पर यूज करेंगे यूनिटरी मेथड, मतलब हम वन डे का, वन डे में कितना फाइंड आउट करता है, वो कितने रुपीस फाइंड आउट करता है वो फाइंड आउट कर सकते हैं यहाँ से। कैसे कि अगर टेन डेज का फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज है तो वन डे का कितना होगा, डिवाइड बाय टेन, सो कितना होगा वन फिफ्टी रुपीज। तो वन डे का हमारे पास आ चुका है वन फिफ्टी, वन डे का आ चुका है हमारे पास वन फिफ्टी रुपीज। अब वन डे में अगर वन फिफ्टी रुपीज अर्न करता है तो फोर्टी फाइव डेज में कितना अर्न करेगा ये आपको फाइंड आउट करना है। कितने, फोर्टी फाइव डेज। तो हम क्या करेंगे, वन डे को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे फोर्टी फाइव डेज से, तो हमारे पास वैल्यू क्या होगा, रुपीज भी किससे मल्टीप्लाई हो जाएँगे, फोर्टी फाइव से। तो देखिए आप one multiply forty five is forty five days. अब क्या हम फोर्टी फाइव डेज का ही हमें फाइंड आउट करना था, और वैल्यू देखिए आप वन फिफ्टी को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए, फिफ्टीन मल्टीप्लाई फाइव कितने होंगे, seventy five, five seven, fifteen multiply four sixty, sixty seven और zero as it is rupees. तो हमारे पास वैल्यू आ चुका है फोर्टी फाइव डेज में कितने रुपीज अर्न करेगा वो, six thousand seven hundred fifty rupees, six thousand seven hundred fifty rupees. Okay, so हमारे पास वैल्यू क्या था, हमें गिवन था कि टेन डेज में अगर वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज अर्न करता है तो फोर्टी फाइव डेज में कितने रुपीज अर्न करेगा। तो हमने वन डे में कितने अर्न किए, one thousand five hundred upon ten, one zero से one zero cancel out, remaining value is one fifty rupees. अगर वन डे में वन फिफ्टी रुपीज अर्न करता है तो फोर्टी फाइव डेज में कितने रुपीज अर्न करेगा, तो फोर्टी फाइव डेज में वन फिफ्टी मल्टीप्लाई फोर्टी फाइव। अब वन फिफ्टी को हम फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना अर्न किया, six thousand seven hundred fifty rupees, six thousand seven hundred fifty rupees. Fifteen को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर दीजिए, multiply zero. Clear? Okay, next question है हमारा, a family of eight people is entitled entitled to a ratio of six thousand four hundred gram of a sugar. Okay, what will be the sugar ratio for a family of ten day ten peoples? ठीक है, तो एट पीपल कितना ग्राम शुगर लेते हैं, इतना शुगर यूज करते हैं। तो आपको 10 पीपल का बताना है, तो 1 पीपल का कितना होगा, हम क्या कर देंगे, 8 का डिवाइड कर दें, कितना हुआ 800 ग्राम। अगर 1 पीपल का 800 ग्राम शुगर आया है तो आप बताइए 10 पीपल का कितना होगा, मल्टीप्लाई बाय 10 कितना होगा, 800 मल्टीप्लाई 10 ग्राम, क्लियर। सो कितना होगा 8000 ग्राम। यही क्या होगा आपका आंसर होगा, क्लियर। नेक्स्ट है हमारे पास the cost of 30 metre of polyester cloth is 450 rupees, find the cost of 16 metre of cloth. अगर वही सेम टाइप का क्वेश्चन होगा, यूनिटरी मेथड यूज करेंगे। क्या है, 30 मीटर पॉलिस्टर का प्राइस है 450 रुपीज, यह हमें क्या है, गिवन है। क्या है ये हमें गिवन है। अगर 30 मीटर पॉलिस्टर क्लॉथ का कितना प्राइस है, 450 रुपीज, तो हमें फाइंड क्या करना है, 16 मीटर का हमें फाइंड आउट करना है, क्या प्राइस होगा। वही हम अगेन यूनिटरी मेथड यहाँ पर यूज करेंगे। अब यूनिटरी मेथड हमें यूज करना है, किस टाइप से करेंगे देखिए, 1 मीटर का हम फाइंड आउट कर सकते हैं, क्या होगा 450 डिवाइड बाय 30, तो 3 से 0 से 0, 3 से 45, 15 रुपीज। कितना फाइंड आउट हो चुका है, 15 रुपीज। तो हमें कितने मीटर का चाहिए, 16 मीटर का, तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई कर दें, 16 मीटर से। कितना होगा, 15 multiply 16, so 16 metre is equals to, multiply कीजिए इनको, 9 15 वन जा 15, 9 इज 24। क्या यही आ रहा है क्या आपका? आप डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई कर सकते हो, 16 मल्टीप्लाई 15 या 15 मल्टीप्लाई 16, तो 15 से 16 को करेंगे, 15 6 या कितने होते हैं, 90, 0 9, 15 वन जा 15 प्लस 9, 15 प्लस 9 24। क्लियर है? तो 15 मल्टीप्लाई 15 आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, 225 होता है और उसमें अगेन 16 है तो 15 और ऐड कर दीजिए 225 में, तो क्या कितना हो जाएगा, 240 रुपीज़। हमारे पास यहाँ 240 रुपीज़ ही आ चुका है। सो 16 मीटर क्लोथ पॉलिस्टर का प्राइस क्या होगा? 240 रुपीज प्राइस होगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, aeroplane flies four thousand kilometre in 5 hour, how far does it travel in 3 hour? अगर 5 आवर में कितना ट्रेवल करता है एरोप्लेन? 4000 किलोमीटर। यह आपको क्या है? गिवन है। यह आपको क्या है? गिवन है। क्लियर? तो आपको बताना है कि 3 आवर में कितना ट्रेवल करेगा, 3 आवर में कितना ट्रेवल करेगा। तो हम क्या करते हैं, पहले 1 आवर का यूनिटरी मेथड के अकॉर्डिंग 1 आवर का फाइंड आउट करेंगे। सो 4000 divide by 5 divide by 5, clear? So 5 से 40, 8 time double zero, so 800 kilometre. 1 hour में कितना ट्रेवल करता है एक एरोप्लेन? 800 किलोमीटर। तो हमें कितना 3 आवर में कितना ट्रेवल करेगा, तो हम क्या करेंगे, 1 आवर को क्या 3 आवर से भी मल्टीप्लाई कर सकते हैं? कितना होगा? 800 मल्टीप्लाई 3 किलोमीटर। सो 3 आवर में कितना ट्रेवल करेगा ये, कितना होगा? 2400 किलोमीटर। कितना ट्रेवल करेगा? 2400 किलोमीटर। यही क्या है आपका यूनिटरी मेथड होगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If 5 bars of soaps cost rupee, cost price कितना है इसका? 31 rupees. Find the cost of 2 dozen such bars of a soap. <clears throat> 5 bars का सोप का हमें कॉस्ट प्राइस गिवन है। गिवन क्या है? 5 बार्स का कितना? 31 रुपीज। तो आपसे पूछा गया है कि 2 dozen bars of soap cost पूछा गया है। क्या पूछा गया है? 2 डजन के लिए पूछा गया है। अब डजन का मीनिंग क्या होता है? 1 डजन में कितना होता है पता होगा आपको, बता देते हैं। देखिए 1 डजन का मीनिंग होता है 12। 1 डजन में कितने होते हैं? 12 वैल्यूज होंगे। तो यहाँ पर 2 डजन में कितना होगा? 2 मल्टीप्लाई 12 इज 24 बार्स होंगे। मतलब 24 बार्स का हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है।
Clear है? 24 बार्स का हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है। अब 24 बार्स का हमें वैल्यू फाइंड आउट करना है। 5 बार्स का 31 रुपीज है तो 1 बार का कितना होगा? 31 by 5। Clear? सो 24 बार्स का कितना होगा? 31 बाई 5 मल्टीप्लाई 24। क्लियर? अब मल्टीप्लाई कर दो फिर डिवाइड कर देना। 24 से 31 को देखो इधर ऐसे मल्टीप्लाई कर देते हैं 1 बाई 1 जो सिखाया जाता है आपको। 4 वन जा 4, 4 थ्री जा 12, अगेन 2 वन जा 2, 2 थ्री जा 6, 4 4 7। क्लियर है? आप डायरेक्ट भी कर सकते थे। 14 मल्टीप्लाई 1 इज 4 2, 14 मल्टीप्लाई 3 कितना होगा? 72, 72 प्लस 2 इज 74। डायरेक्ट भी कर सकते थे बट आपको ऐसे बता दिया। चलो 744 अपॉन 5 रुपीज। फ्रैक्शन में क्यों रखें, पॉइंट्स में निकाल देते हैं। 24 बार्स का कितना होगा? 24 बार्स का 5 का डिवाइड कर दो, 5 वन जा 5, 7 2 24, 5 4 जा 20, 24 4 44 8 40, अगेन 8 रुपीज। यही क्या होगा आपका आंसर होगा, four one four eight eight point eight rupees. If the cost of 8 shirts is 4000 rupees, then find the cost of 3 shirts. अगर 8 शर्ट्स का, हाँ, देखो गिवन क्या है, वही 4 स्टेप्स यूज करेंगे। फर्स्ट गिवन, गिवन क्या है, 8 शर्ट्स का कॉस्ट प्राइस इज 4000 रुपीज। क्लियर? तो हम यूनिटरी मेथड यूज करेंगे, पर हमें फाइंड क्या करना है, 3 शर्ट्स का फाइंड आउट करना है वैल्यू। 3 शर्ट्स का वैल्यू क्या होगा, तो आप क्या करेंगे यहाँ पे 1 शर्ट का फाइंड आउट कर लीजिए वैल्यू पहले। 1 शर्ट का कॉस्ट प्राइस कितना होगा, तो 4000 अपॉन 8 रुपीज। क्लियर? सो वैल्यू इज 8 से कितना टाइम, 500, सो 500 रुपीज। अगर 1 शर्ट का कॉस्ट प्राइस 500 रुपीज था तो 3 शर्ट्स का कॉस्ट प्राइस कितना होगा ये हमें पता करना है। 3 शर्ट में क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई 3, 3 शर्ट्स का कॉस्ट प्राइस इज 500 मल्टीप्लाई 3 कितना होगा, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। कितना होगा? वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ होगा। तो क्वेश्चन में हमें गिवन था एट शर्ट का कॉस्ट प्राइस फोर थाउजेंड रुपीज़ है, तो वन शर्ट का कितना होगा? Five hundred rupees. Eight four से कितना हो, एट फाइव से कितना होता है? फोर्टी होता है, फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो थ्री शर्ट्स का कितना होगा? Five hundred multiply three is fifteen hundred या वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। तो हमारे पास क्या ऐसा ऑप्शन है? Yes, option C is right. Next question है हमारा, a scooter travels sixty kilometre in two hour, how long will it take to travel three hundred kilometre. अगर सिक्सटी किलोमीटर को ट्रेवल करने में टू आवर लेता है स्कूटर, तो थ्री हंड्रेड किलोमीटर को ट्रेवल करने में कितना हार लेगा? ज़्यादा ही लेगा, कुछ भी हो। तो हमें पता है, देखिए गिवन क्या है, सिक्सटी किलोमीटर का कितना है? टू आवर। तो हमें किसका फाइंड आउट करना है? थ्री किलोमीटर, थ्री हंड्रेड किलोमीटर में कितना ट्रेवल करेगा, कितने हार में ट्रेवल करेगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो हम वन किलोमीटर कितने हार में ट्रेवल किया ये पता कर सकते हैं, टू बाई सिक्सटी हार में। तो थ्री हंड्रेड किलोमीटर कितने हार में ट्रेवल करेगा ये भी हम पता कर सकते हैं, किससे? थ्री हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके। आप एक चीज बताइए, वन जीरो से वन जीरो, सिक्स से थर्टी, फाइव टाइम, फाइव टू सा टेन हार, कितने हार में ट्रेवल करेगा? थ्री हंड्रेड किलोमीटर, कितने हार में? टेन हार में ट्रेवल करेगा। क्या ऐसा ऑप्शन हमें गिवन है? Yes, option C is right. Clear. Next question, if the cost of twelve oranges is thirty rupees then the cost of six such oranges is. अगर सॉल्यूशन देखिए आप इसका, ट्वेल्व ऑरेंजेस का कॉस्ट प्राइस है थर्टी रुपीज, ये तो हमें गिवन है, क्या है? गिवन है। फाइंड क्या करना है? सिक्स ऑरेंजेस का कॉस्ट प्राइस क्या होगा, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, वन ऑरेंज का फाइंड आउट कर लें। वन ऑरेंज का कितना होगा? Thirty upon twelve rupees, thirty upon twelve rupees ही होगा। तो सिक्स का फाइंड आउट करना है, सिक्स का कितना होगा?
Thirty upon twelve multiply by six. Clear? Six से ट्वेल्व टू टाइम, टू से थर्टी फिफ्टीन। आपको सीधा सीधे पता चल रहा है ट्वेल्व का थर्टी है तो सिक्स हाफ कर दो, मतलब फिफ्टीन। सो सिक्स ऑरेंजेस का कॉस्ट प्राइस कितना होगा? Fifteen rupees. हम इसका आंसर डायरेक्ट भी दे सकते थे और हमने यहाँ पर यूनिटरी मेथड का यूज करके भी आंसर फाइंड आउट कर लिया है। So option C is right. Clear? Next है, if the cost of 1 kilogram packet of tea is 96 rupees, then the cost of 6 kilogram tea pocket is. अगर 1 किलोग्राम टी के पॉकेट का प्राइस है 96 रुपीज, ये हमें क्या है, गिवन है, तो आपको फाइंड आउट करना है 6 किलोग्राम का प्राइस क्या होगा। हमें यूनिट वैल्यू पहले से ही गिवन है तो हम इसको डायरेक्ट 6 से मल्टीप्लाई कर दें तो क्या होगा, 6 मल्टीप्लाई 1 किलोग्राम का वैल्यू कितना होगा हमारे पास, 96 मल्टीप्लाई 6 रुपीज। यस और नो, यही होगा। तो 6 किलोग्राम का वैल्यू कितना आएगा, अगेन 6 से 6 सिक्स जा थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स नाइन जा कितना होगा, कितना होगा सिक्स नाइन जा, फास्ट, 54, 54 प्लस 3 57, ठीक है, सो 57 रुपीज। तो क्या ऐसा ऑप्शन हमें गिवन है 576 rupees? Yes, 576 rupees. So option, option C is right, 576 rupees. Next question, if the cost of 5 kilogram jam bottle is, 5 kilogram jam bottle का आपको गिवन है कितने रुपीस है, कॉस्ट प्राइस 360 रुपीज, ये गिवन है आपको। तो फाइंड क्या करना है, 2 किलोग्राम जैम का बोतल का प्राइस क्या होगा, ये आपको फाइंड आउट करना है। क्या करेंगे, वही यूनिटरी मेथड, 1 किलोग्राम जैम के बोतल का प्राइस फाइंड आउट कर लें, 360 अपॉन 5 का डिवाइड कर दो। क्लियर। सो 1 किलोग्राम जैम के बोतल का प्राइस आ चुका है, 5 से डिवाइड करेंगे कितना होगा, फाइव सेवन जा thirty five, thirty six, one two, seventy two rupees. तो आपको पता है कितने किलोग्राम, टू किलोग्राम के लिए फाइंड आउट करना है, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना होगा seventy two multiply two rupees. So two kilogram jam bottle का प्राइस कितना होगा, four one four four rupees, one forty four rupees. Clear? क्या ऐसा ऑप्शन हमें गिवन है? Yes, option C is right. Option C क्या होगा हमारा, राइट होगा। Okay, so thank you everyone.